दोस्तो देश और अपने प्रदेश से जुड़ी ताजा अपडेट जानने के लिए सब्सक्राइब करें एंटी नेशनल नीचे दिख रहे लाल बटन को दबाएं और उसके बाद साथ में दिख रहे ही घंटी भी दबाएं बने रहे हमारे साथ देश और प्रदेश की ताजा तरीन खबरों के साथ जिंद की अलेवा के नाज मंडी में चोरों ने बीती राद 11 दुकानों पर एक साथ खाथ साफ किया दुकानदारों ने कहा कि उन्हें 10 से 12 लाग रुपे का नुकसान कुआ गया चोरी की सुचना पाकर मोके पर S.P.R. गुमार्शीन ओफ करराइम की टीम मोके पर पहुंची और स्टिती का जाय जाली अप D.S.P. परमजीत समोता ने कहा कि कहीं दुकानों में नुकसान का मामला सामने आया और पूरे मामले की जांच की जारगी कै उन्होंने कहा कि अनाज मंडी के सभी आरतियों को पहले भी बोला जा चुका है कि सीC-TVE कैमरे लगवाए ताकी अपराधियों को जल्द पहचान होसके इसलिए सुरक्षा के मद्दे नजर सभी को सीC-TV कैमरे लगवा लेना चाहिए उनने कहा कि फुलीस चोरों को जल्द की गिरफतार कर लेगी। अपना टोटल दिया नहीं है लेकिन अभी हम वो जो क्राइम टीम है जो वहां से फिंगर प्रिंट से वगरा उठा रही है उसके बाद यह कह रहे हैं कि हम आपके काम होने कि बहुत जूद बाद हम इसको टोटल करेंगे और जो भी नुकसान होगा वो बाद में पता बता उन्होंने कहा कि चोरों ने गिरों बना कर एक साथ सभी दुकानों को निसाना बनाया नुक्षान ले रहे हैं उसके बाद जोर नुक्षान होगा वो भी हम प्रशासंस को बता देने हैं क्या मामला एजिमारी अड़ेवा मंडी दिश्टिक जीन्द में रात को पूरी गैंक के साथ यहां चोरी कीगी है जीन्द से एंटी नेशनल के लिए विजंदर कुमार की रिपॉर्ट अब देख रहे हैं एंटी नेशनल खबर वही जो हो सही